एक और चीज़ जो आपसे समझना चाहेंगे हम, यहाँ पर लोग कह रहे हैं कि ठीक है अयोध्या अब हमारी हुई, अब काशी मथुरा की बारी है, क्या ये ज़रूरी है, क्या ये अनिवार्य है?
देखिए, जिन जिन स्थानों पर पूर्व में मंदिर थे, देवालय थे, शिवालय थे, उनको तोड़कर मुगलों ने अपना बनाया। उन्होंने उन उस समय पर तोड़कर अपना अपना स्थान नियुक्त किया। जमीन वही थी, स्थान वही था जो देवताओं का था। उस भूमि पर आज लोग वापिस अपना सनातन धर्म वापिस अपनी जगह को मांग रहा है या सनातन धर्म अपनी जगह को वापिस निखार रहा है या देख रहा है, तो गलत क्या है? पिता की जो प्रॉपर्टी है उस पर कोई दूसरा कब्जा कर लेगा, परंतु वसीयत तो पिता की थी, मिलना तो उसके बेटे को ही चाहिए, उसके पुत्र को ही चाहिए, चाहे दुनिया के लोग कितना ही कब्जा करके रख लें। तो अवध तो जो प्राप्त हुआ है सनातन धर्म को, आने वाले समय में काशी की भी आप लोगों ने लीला देखी ही है।
आप शिव भक्त हैं, आपको लगता है कि ये ज़रूरी है काशी के लिए भी?
क्यों नहीं है? नंदी जो प्रतीक्षा कर रहा है शंकर जी की, और काशी तो काशी है, उसमें था ही क्या? काशी एक शमशान रहा है जिसको आनंदवन कहा गया है काशी शिव महापुराण के अंतर्गत, स्कंद पुराण में, जिसमें केवल शिव था। तो फिर दूसरी मस्जिद का तो कोई मुद्दा ही नहीं ना। ये बना दिया वो बात अपने उस पर है, पर काशी तो शंकर की स्थली है, वहां था कौन? कौन विराजता था? केवल शिव और गंगा, उसके सिवा कोई नहीं, संत साधु शिव और गंगा। तो आज अगर मथुरा का मुद्दा उठा है या काशी का मुद्दा उठा है, उस पर भी सनातन धर्म की विजय ही होगी।
और ये कहाँ जाके रुकेगा? लेकिन मतलब आप इसका मतलब हर मस्जिद में खुदाई करें और उसके बाद मंदिर निकालें या उसके अवशेष मिलें, कहाँ जाके रुके? मतलब ये आसपास हमारे इर्द गिर्द भी पहुँचे या काशी मथुरा के बाद बस हो जाए, कोई तीसरी नई मांग ना लेकर आ जाए?
ना ना ना, ऐसा नहीं है। अगर हमने कहा ना पिता की प्रॉपर्टी पर अगर किसी ने कब्जा करा है तो बच्चों को वो प्रॉपर्टी तो मिलेगी, वो भले अपने पास की हो, पड़ोस की हो, चाहे वो मथुरा की हो, चाहे वो काशी की हो।
मतलब यहाँ भी रुकेगी नहीं, इसके बाद भी कोई और खड़ा हो जाए तो भी।
अगर सनातन धर्म की चीज़ उन्होंने लोगों ने छुपा कर रखी है या कोई मुद्दा हमारे पास में है कि भाई ये चीज़ है और ये सनातन धर्म का है, ये हमारे धर्म का है, और उस पर उन्होंने कब्जा कर रखा है, तो वो तो छुड़ाएंगे।
पर हमारा देश एक सेकुलर देश है और हिंदू धर्म खुद अपने आप में बेहद सहिष्णु, सबको साथ लेके चलने वाला। आपने खुद ही कहा भी कि किसी को नीचा दिखाना, किसी को दबाना, गाली देना, किसी का अनादर करना हमारे धर्म का हिस्सा नहीं है। तो क्या हम उनकी धार्मिक भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचाएंगे?
हम कहाँ पहुंचा रहा है? कौन ने कहा ठेस पहुंचा रहा है? अपनी चीज मांग लेना। आपके पास में मोबाइल रखा हुआ है, ये आपका मोबाइल है, मेरे पास होगा, आप थोड़ी देर बाद जाएंगे तो आप मेरे से मांग करना ले जाएंगे। तो हमने कहाँ ठेस पहुंचाया? हम किसी को ठेस पहुंचाना जानते ही नहीं है। हमने किसी धर्म के व्यक्ति को अपशब्द कहा ही नहीं है। हम किसी धर्म के व्यक्ति को आड़ा टेढ़ा बोलते ही नहीं है, गलत बोलते ही नहीं है। हम तो अपनी चीज की मांग कर रहे हैं कि ये हमारा है और हमको दे दो।